आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
प्रवासी मजदूरों और वर्तमान में व्यापारियों की हालत को लेकर वरिष्ठ व्यवसायी मुरारीलाल गोयल और सुमन गोयल ने दुख जताया है। साथ ही सरकार से गुहार लगाई है कि वो जल्द से जल्द प्रवासी मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाने का काम करें।
लॉकडाउन को बासठ दिन से अधिक हो चुके हैं। ऐसे में जो प्रवासी मजदूर हैं अभी भी अपने घरों पर नहीं पहुंचे हैं। सरकार के तमाम प्रयास और तमाम दावे हैं कि कि हम मजदूरों को उनके घर तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, लेकिन जिन मजदूरों के बल पर पूरा जो अपनी इकोनॉमी है वो पूरी निर्भर है, जो जो मजदूर फैक्ट्रियों में, कारखानों में काम करते हैं, आज वो मजदूर अपने घर की ओर पलायन कर रहे हैं, अपने गाँव की ओर पलायन कर रहे हैं। ऐसे में जब लॉकडाउन खुलेगा तब मजदूरों की पूर्ति कैसे होगी और कैसे इकोनॉमी की जो साइकिल है वो आगे बढ़ेगी। इस समय हमारे साथ हैं मुरारीलाल गोयल, जो कि वरिष्ठ व्यवसायी भी हैं। जानते हैं उनसे कि उनका क्या कुछ कहना है। सर, जिस तरह के प्रवासी मजदूर अपने घर की ओर पैदल निकल पड़ा है, ऐसे में जब लॉकडाउन खुलेगा तब क्या मजदूर वापस लौटेगा?
पैंसठ दिन का ये कोरोना काल, इसमें हर वर्ग का व्यक्ति प्रभावित और संकट में अपना समय गुजार रहा है। ऐसे में प्रवासी या मजदूर दोनों के ऊपर तो एक तरह से एक बड़ा आपातकाल, बड़ी संकट की घड़ी उसके और उसके परिवार पर आन पड़ी है, जो कि उसके जीवन को पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर दिया है। यूँ तो हर आदमी अस्त व्यस्त है, लेकिन खास करके जो सड़कों पर चलने वाला, अन्य राज्यों से जाकर दूर दराज नौकरी करने वाला, अपने परिवार के लिए दो जून की रोटी जुटाने के लिए जो घर से निकला, वो चूँकि घर पे नहीं पहुँच सका तो इसलिए उसके सड़कों पर ही उसके साथ दर्दनाक हादसे हुए और उन हादसों में वो अपने घर और परिवार के दर्शन नहीं कर पाया। ये उसके लिए एक बहुत बड़ी पीड़ा हुई। कुछ पहुँच भी गए, कुछ रह भी गए। ये सब एक ऐसा रहा है जिसने ये दो महीने का समय, ढाई पैंसठ दिन का समय जिस तरीके से निकाला है और निकला है, ये एक बहुत चिंता का विषय है देश के लिए, क्योंकि मजदूर, प्रवासी ये देश की रीढ़ की हड्डी है। हर इमारत को बनाने वाला है, हर मकान को बनाने वाला है, हर बिल्डिंग को बनाने वाला ये प्रवासी मजदूर, हर फैक्ट्री को चलाने वाला, कारोबार को चलाने वाला।
फैक्ट्री को चलाने वाला।
मैं ये कहता हूँ कि देश का अगर पहिया है तो वो मजदूर है, जो कि जिसका पहिया आज टूट गया, ये बहुत बड़ा दुख है। इससे मुक्ति दिलाओ।
इस समय हमारे साथ हैं सुमन गोयल, जो कि वरिष्ठ समाज सेवी भी हैं और महिलाओं का दर्द आइए उनसे जानते हैं कि किस तरीके से ये जो लंबा समय रहा साठ दिन से ऊपर का, किस तरह से महिलाओं ने गुजारा। तो जो साठ दिन का समय रहा, किस तरह महिलाओं को भारी रहा?
कोरोना से जूझते हुए हम लोगों को आज पैंसठ दिन हो चुके हैं। इसमें सभी महिलाओं का जो बजट बिगड़ा है, क्योंकि जब व्यापार बंद हैं, सारे जेंट्स घर बैठे हुए हैं तो उससे काफ़ी प्रभाव पड़ा है। क्योंकि जब व्यापारी नहीं है तो घर में राशन पानी का व्यवस्था सभी बिगड़ी हुई है। उसको देखते हुए महिलाएँ भी थोड़ा डिप्रेशन में हैं, जेंट्स भी डिप्रेशन है, क्योंकि कहाँ तक, कितने समय तक जो सारा दिन अपने व्यापार में लगाते थे जेंट्स, वो सारा दिन आज केवल न्यूज़, टीवी और अखबार और घर में परिवार में, उसके अलावा कोई और उसमें इस समय कोई भी व्यवस्था नहीं है कि वो अपना काम कर सकें। उसको देखते हुए आज जो पैंसठ दिन की अवधि हम गुजार चुके हैं, उसके लिए व्यापार का जो नुकसान हुआ है वो तो हुआ ही है, साथ साथ में जो हमारे यहाँ काम वाली बाइयाँ जो काम करती हैं आज पूरे देश प्रदेश में, पूरे भारत में सभी जगह, तो उनकी जो व्यवस्था बिगड़ी है, जो उनके परिवार जो भूखे रहे हैं, उनके कुछ घरों में तो ऐसा भी हुआ है कि भूख से मृत्यु भी हुई हैं, तो उनका भी हमको और सभी को उनका ख्याल रखना चाहिए। और इस कोरोना के समय में सभी को इस चीज़ का ध्यान रखते हुए हम आज यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि शायद हम इस जंग को जीत जाएंगे, ऐसा लगता है हमें।
तो ये थे हमारे साथ वरिष्ठ व्यवसायी मुरारीलाल गोयल और वरिष्ठ समाज सेविका सुमन गोयल, जिन्होंने बताया कि आज प्रवासी मजदूर मजदूर एक बहुत बड़े संकट की घड़ी से गुजर रहा है। आ, साथ ही जो मीलों की दूरियां हैं वो पैदल तय कर रहा है, लेकिन ये जो मजदूर हैं, ये, ये जो श्रमिक हैं, जो फैक्ट्री में काम करने वाले लोग हैं, ये हमारे देश की इकोनॉमी का पहिया है, जो कि आज वो पहिया डगमगा गया है और आ, अब वो पहिया कैसे पटरी पर लौटेगा, कैसे सही होगा, ये कह पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जिस दुख और दर्द के साथ उन्होंने दूसरे राज्यों को छोड़कर अपने गांव की तरफ रुख किया है, शायद उनके अंदर कहीं ना कहीं अभी थोड़ा डर है कि वो किस उम्मीद के साथ उन्हीं वापस उन्हीं फैक्ट्रियों में, उन्हीं कारखानों में, उन्हीं राज्यों में लौटे जहां पर वो काम करते थे। कैमरा पर्सन रामेश्वर के साथ अनिल कुमार सिंह, Sea News Agra.